हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का बहुत महत्व माना जाता है। पंचांग के अनुसार साल में कुल 24 एकादशी तिथियां पड़ती हैं। इन्हीं में से एक है वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की वरूथिनी एकादशी, जिसे पुण्यों की प्राप्ति के लिए जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने और व्रत रखने से एक हजार यज्ञों के बराबर पुण्यों की प्राप्ति होती है। यह एकादशी सौभाग्य देने वाली, सब पापों को नष्ट करने वाली तथा अंत में मोक्ष देने वाली है। यह एकादशी दरिद्रता का नाश करने वाली और कष्टों से मुक्ति दिलाने वाली भी मानी गई है। यह एकादशी इस लोक और परलोक में भी सौभाग्य प्रदान करने वाली मानी गई है। वरूथिनी एकादशी का फल दस हजार वर्ष तक तप करने के बराबर होता है। आइए जानते हैं वरूथिनी एकादशी व्रत की कथा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Definite Bhakti में बहुत बहुत स्वागत है। वरूथिनी एकादशी व्रत कथा। धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे भगवान, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। आप कृपया करके वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है तथा उसको करने से किस फल की प्राप्ति होती है, आप विस्तार पूर्वक मुझसे कहिए। मैं आपको बारंबार नमस्कार करता हूँ। श्री कृष्ण कहने लगे, हे राजेश्वर, वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को वरूथिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। यह सौभाग्य देने वाली, सब पापों को नष्ट करने वाली तथा अंत में मोक्ष देने वाली है। इसकी महात्म्य कथा आपसे कहता हूँ। प्राचीन काल में नर्मदा नदी के तट पर मंधाता नामक राजा राज्य करते थे। वह अत्यंत दानशील तथा तपस्वी थे। एक दिन जब वह जंगल में तपस्या कर रहे थे, तभी ना जाने कहाँ से एक जंगली भालू आया और राजा का पैर चबाने लगा। राजा पूर्ववत अपनी तपस्या में लीन रहे। कुछ देर पैर चबाते चबाते भालू राजा को घसीट कर पास के जंगल में ले गया। राजा बहुत घबराया, मगर तापस धर्म अनुकूल उसने क्रोध और हिंसा ना करके भगवान विष्णु से प्रार्थना की। करुण भाव से भगवान विष्णु को पुकारा। उसकी पुकार सुनकर भगवान श्री हरि विष्णु प्रकट हुए और उन्होंने चक्र से भालू को मार डाला। राजा का पैर भालू पहले ही खा चुका था। इससे राजा बहुत ही शोकाकुल हुए।
उन्हें दुखी देखकर भगवान विष्णु बोले, हे वत्स, शोक मत करो। तुम मथुरा जाओ और वरुथिनी एकादशी का व्रत रखकर मेरी वराह अवतार मूर्ति की पूजा करो। उसके प्रभाव से पुनः सुदृढ़ अंगों वाले हो जाओगे। इस भालू ने तुम्हें जो काटा है, यह तुम्हारे पूर्व जन्म का अपराध था। भगवान की आज्ञा मानकर राजा मंधाता ने मथुरा जाकर श्रद्धापूर्वक वरुथिनी एकादशी का व्रत किया। इसके प्रभाव से राजा शीघ्र ही पुनः सुंदर और संपूर्ण अंगों वाला हो गया। इसी एकादशी के प्रभाव से राजा मंधाता स्वर्ग गए थे। जो भी व्यक्ति भय से पीड़ित है, उसे वरुथिनी एकादशी का व्रत रखकर भगवान विष्णु का स्मरण करना चाहिए। इस व्रत को करने से समस्त पापों का नाश होकर मोक्ष मिलता है। बोलो विष्णु भगवान की जय। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कृपया उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। साथ ही किसी भी तरह के सुझावों अथवा विचारों को हमारे साथ अवश्य शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल Definite Bhakti को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्दी ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय माता दी।